फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? बढ़िया, एकदम बढ़िया ही रहना चाहिए। हमारे प्यारे दोस्तों को Class 12th में क्रांतिक कोण और अपवर्तनांक के बीच संबंध स्थापित करने का दो नंबर का यह क्वेश्चन पूछ ही लिया जाता है और आप लोगों को हंड्रेड परसेंट जो पूछा जाता है आप लोगों को Class 12th में, मैं वही लाता हूँ। यदि आप लोग नए नए हैं तो आप लोग पूरा देखिए और आप लोग इस पूरा एकदम दो नंबर को आप लोग अपना दिमाग में बैठा ले। मैं पहले आप लोग को एक फिगर बनाऊंगा, उसके बाद मैं समझाऊंगा, उसके बाद आप लोगों को एकदम दिमाग में उतर जाएगा। तो चलिए सबसे पहले नंबर बात हम लोग एक चित्र बनाते हैं। तो वो चित्र रहेगा हम लोग को इस प्रकार से, ध्यान दीजिएगा। एक हम लोग इस तरह से खींचेंगे, दो माध्यम हम लोग बनाएंगे, ठीक है। एक माध्यम एक रहेगा और एक माध्यम दो रहेगा, और एक का अपवर्तनांक म्यू वन रहेगा और एक का अपवर्तनांक म्यू टू रहेगा। तो चलिए हमारे प्यारे दोस्तों, हम लोग इसको बनाने का शुरू कर दिया है। तो यहाँ पर देखिए इसका माध्यम एक हो गया और इसका माध्यम दो हो गया। तो ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर जब भी, भी सीधा कोण होता है तो ये 90 डिग्री का कोण बनाता है, ठीक है। और ऊपर का अपवर्तनांक म्यू वन हो गया तो नीचे का अपवर्तनांक म्यू टू हो जाएगा माध्यम। और मेन बिंदु इसको हम लोग ओ मान लेते हैं, मेन बिंदु को, ठीक है, यहाँ पर जो है उसको। अब बात रह गया कि यहाँ पर आप लोग को मैं यहाँ पर देता हूँ कोण, ठीक है, आई, आई कोण हो गया, आपतित किरण आई हो गया, तो यहाँ पर हम लोग आई सी कर देंगे, यानी कि इसको हम लोग एक तरह से क्या कह सकते हैं, सी को हम लोग क्रांतिक कोण कहते हैं, ठीक है, क्रांतिक कोण भी कहते हैं। और मेरे भाई एक बात और हो गया, तो इसको अगर हम लोग ए कहें तो इसको अगर हम लोग बी कहें तो बात एक ही होगा। तो चलिए हम लोग अब आगे की ओर बढ़ते हैं। और एक और बात, माध्यम दो को हम लोग सघन माध्यम कहेंगे। कौन सा माध्यम कहेंगे? सघन। तो ऊपर क्या बच गया? तो विरल बच गया, ठीक है, विरल। तो ऊपरी माध्यम को विरल, निचली माध्यम को सघन कहेंगे। इतना ही से आप लोग को दो नंबर कैसे आएगा वो मैं अब आप लोग को बताने वाला हूँ। तो ध्यान दीजिएगा, इसका आंसर तो चित्र से ही हम लोग समझेंगे। ऐसे चित्र एग्जाम में बनाइए या नहीं बनाइए, लेकिन ये समझना आप लोगों को बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम लोग बात समझेंगे कि हम लोग यहाँ पर मानेंगे कि माना कि क्या माने, तो माना कि ध्यान दीजिएगा, बहुत ही आसान तरीका से मैं बताऊंगा। माना कि माध्यम, माध्यम हम लोग दो ले लिए हैं, तो लिखेंगे हम लोग माना कि माध्यम एक और, ठीक है, और दो के निरपेक्ष, ठीक है, के निरपेक्ष अपवर्तनांक क्या ले लेंगे, निरपेक्ष अपवर्तनांक, अपवर्तनांक, ठीक है मेरे भाई, अपवर्तनांक क्या हो गया, म्यू वन एवं क्या लिए हैं हम लोग, म्यू टू ले लिए हैं, ठीक है, म्यू टू ले लिए हैं, लिए हैं ना, यही ना लिए हैं, तो हाँ। उसके बाद माध्यम एक जो है, एक की अपेक्षा जो है दो सघन है, क्या है, तो हम लोग माध्यम एक की अपेक्षा दो क्या लिए हैं, तो माध्यम, माध्यम एक की अपेक्षा दो क्या है, सघन है। क्या ले लिए हम लोग, सघन लिए हैं। क्या लिए हैं, सघन लिए हैं। आप लोगों को मैं लिख दिया हूँ, इतना ही आप लोगों को लिखना है। फिर उसके बाद लिखना है इनके लिए क्रांतिक कोण, इनके लिए, ठीक है, इनके लिए क्रांतिक कोण हम लोग क्या ले लिए हैं, क्रांतिक कोण हम लोग क्या लिए हैं, क्रांतिक कोण। और क्रांतिक कोण वाला भी वीडियो मैं बना चुका हूँ, ठीक है। क्रांतिक कोण क्या ले लिए, तो आईसी ले लिए, ठीक है। तो क्रांतिक कोण आईसी हो गया। जब भी, भी 90 डिग्री के कोण पर जो भी कोण बनेगा वो क्या बन जाता है, क्रांतिक कोण। तो आईसी हो तो, आईसी हो तो, ठीक है, क्रांतिक कोण हम लोग क्या लिए, आईसी हो तो, ठीक है। तो आपतन कोण भी क्या हो जाएगा, तो आपतन कोण के लिए, आपतन कोण के लिए आईसी का मान, आईसी का मान, ठीक है, आईसी का मान या आईसी का, आईसी का अपवर्तन, अपवर्तन कोण, अपवर्तन कोण कितना डिग्री का बना रहा है यहाँ पर देखिए आप लोग, कितना डिग्री का बना रहा है यहाँ पर, 90 डिग्री, दोनों तरफ 90, तो यहाँ से ऐसे आएगा, ठीक है, आएगा, सो बात कर रहा है। तो कितना डिग्री का कोण बना रहा है, तो 90 डिग्री का कोण बना रहा है। कितना डिग्री का मेरे भाई, तो 90 डिग्री का होगा। कितना डिग्री का होगा, 90 डिग्री का होगा। जिसे हम लोग चित्र बनाए हैं तो हम लोग लिख देंगे जिसे क्या चीज़ में दिखाया गया है, तो चित्र में दिखाया गया है, ठीक है। अब हम लोग यहीं पर लिखेंगे अब, अब किसके नियम से, तो स्नेल के नियम से। अब स्नेल के नियम से, तो हमारे प्यारे दोस्त अब हम लोग चलेंगे स्नेल के नियम से। तो स्नेल के नियम में आप लोग एक शॉर्टकट में पढ़े होंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर मैं लिखने जा रहा हूँ। म्यू बराबर होता है साइन आई बटे साइन आर. अगर अपवर्तनांक दो हो तो माध्यम वन और बटे माध्यम टू, इस तरह से हम लोग लिखते हैं, लिखते हैं। तो यहाँ पर हम लोग लिखते हैं साइन आई बटे साइन आर, फिर क्रॉस गुना ऐसे कर लेते हैं, फिर क्रॉस गुना ऐसे कर लेते हैं। तो उसी प्रकार से हम लोग क्रॉस गुना करेंगे। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ पर हम लोगों को माध्यम म्यू वन साइन थीटा वन की ओर जाएगा, साइन थीटा वन की ओर जाएगा। अब बराबर में mu two sine theta two की ओर जाएगा। एक को हम लोग थीटा वन मान लिए, माध्यम वन के, माध्यम टू को थीटा टू मान लिए। अब बात क्या आता है मेरे भाई, इसको ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर हम लोग, यहाँ पर चूँकि थीटा वन का मान हम लोग कितना लिए हैं तो 90 डिग्री लिए हैं, क्योंकि माध्यम वन में कितना डिग्री का कोण है 90 डिग्री, और अपवर्तन को 90 डिग्री कोण के द्वारा जो झुकाव कोण होता है उसको हम लोग क्रांतिक कोण कहते हैं, कहते हैं ना। तो क्रांतिक कोण का मान क्या दे दिया है, एवं क्रांतिक कोण थीटा टू का मान क्या दे दिया है, आई सी दे दिया है। तो हम लोग आई सी लिख लिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम लोग लिखेंगे अब, इसलिए फार्मूला में पुट कर देते हैं, तो म्यू वन साइन 90 डिग्री बराबर म्यू टू साइन आई सी। कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा हमारे प्यारे दोस्तों को। अब बात ये आता है मेरे भाई कि साइन 90 डिग्री का मान क्या होता है, तो एक होता है। तो हम लोग लिखेंगे म्यू वन, या कर देंगे यहाँ पर म्यू वन इंटू वन, अब बराबर क्या हो जाएगा म्यू वन इंटू वन। अब बात क्या आता है सो ध्यान दीजिएगा। अब आता है म्यू टू यहाँ पर साइन आई सी, ठीक है। अब बात यहाँ पर हम जो बताने जा रहे हैं उस बात पर आप लोग गौर कीजिएगा कि हम लोगों को मान यहाँ पर निकालना है अनुपात में, ठीक है। तो हम लोग लिखेंगे म्यू टू जैसे के तैसे, अब म्यू वन जो है यहाँ गुना में है तो भाग में चलाएगा, तो म्यू वन। अब इधर बच क्या गया मेरे भाई, तो ध्यान दीजिएगा ये यहाँ आया है तो साइन आई सी कहाँ जाएगा, नीचे आ जाएगा। तो ये एक जैसे के तैसा, म्यू वन नीचे गया है तो साइन आई नीचे इधर चलाएगा, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे साइन आई सी, ठीक है, साइन आई सी लिख लिए। अब देखिए चूंकि दोनों माध्यमों के लिए हम लोग एगो एक्स्ट्रा माध्यम मानते हैं तो उसको हम लोग ले लेंगे वन म्यू टू, ठीक है, माध्यम वन के सापेक्ष माध्यम दो, तो माध्यम वन के सापेक्ष माध्यम दो, ठीक है। अब बराबर बराबर म्यू टू बटे म्यू वन, एक मिनट, म्यू वन, अब बराबर में क्या हो जाएगा आप लोग को वन बटे साइन आई सी, ठीक है। तो यही आप लोगों को दो नंबर वाला में पूछता है। यदि हमारे प्यारे दोस्त आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हैं। आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन था। तो हमारे प्यारे दोस्त अच्छा लगा हो तो एक लाइक तो बनता है और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आप लोगों को मैं पूरा डिटेल बताया हूँ, Class 12th में यह हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है टू मार्क्स वाला में। तो चलिए इतना ही पर best of luck my dear friends. Link जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है Class 12th Physics का numerical का ऑल प्ले लिस्ट, प्ले लिस्ट पर भी आप लोग जा कर के देख सकते हैं। तो चलिए इतना ही पर, जय हिंद जय भारत।